नमस्ते, shrijikirasoi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ दिल्ली का स्पेशल करोल बाग में मिलने वाला बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी मूंगलेट, जो इतना हेल्दी तो होता ही है और साथ ही बहुत ही जल्दी बन भी जाता है। तो आज मैं आपके साथ वही शेयर कर रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ली है धोआ वाली मूंग की दाल, जो मार्केट में आसानी से मिल जाती है। एक छिलके वाली भी आती है, लेकिन आप यहाँ पर धोआ दाल का यूज़ करें, उससे ये मूंगलेट बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो यहाँ पर 200 ग्राम मूंग की दाल को मैंने 203 घंटे के लिए पानी में भिगो के रख दिया है एक बाउल में करके। यदि आपको जल्दी हो या कोई भी अर्जेंट में यदि आपको ये बनाना हो तो आप गुनगुने पानी में आधा पौन घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं, वो काफ़ी है। तो इस तरह से मैंने यहाँ पर दो तीन घंटे के लिए भिगो के रख दिया है। तो अब ये देखिए दो तीन घंटे हो चुके हैं और ये दाल हमारी अच्छी तरह से आप देख सकते हैं कितनी फूल गई है, तो और काफ़ी सॉफ्ट भी हो गई होगी। अब हम इसको अच्छी तरह से वॉश करके दो तीन बार पानी में धोएँगे, क्योंकि कोई भी सब्जी हो या कोई भी दाल हो तो आप उसको सबसे पहले अच्छी तरह से वॉश करें, फिर उसके बाद ही यूज़ में लें। तो मैंने ये सारी दाल मेरी यहाँ पर धो ली है। अब मैंने इसको मिक्सर में कर कर एक स्मूथ पेस्ट बनाकर तैयार किया है। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर सभी दाल को ग्राइंडर में कर दिया है और उसमें बहुत ही थोड़ा सा हम पानी लेंगे, क्योंकि हमें गाढ़ा सा पेस्ट बनाकर तैयार करना है। तो मैंने इसको एक स्मूथ पेस्ट ये देखिए बनकर तैयार हो गया है। परफेक्ट। हमें इसी तरह का इसका टेक्सचर चाहिए, बहुत गाढ़ा भी नहीं और बहुत पतला भी नहीं। तो ये देखिए देखिएगा आप इसको बनाने में बहुत ही मज़ा आएगा। तो चलिए अब इसको स्टार्ट करते हैं। या मूंगलेट बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएँगे और आप इनको एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करिए और उनको दीजिए, क्योंकि इसके संग जो ये जितना टेस्टी भी है ना, तो बच्चों के लिए उतना भी ज़्यादा हेल्दी भी होगा, क्योंकि हम इसमें वेजीज़ का यूज़ करेंगे और दाल है, दालों में प्रोटीन तो होता ही है, तो उनको वो भी बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा। तो आप इसको ज़रूर एक बार बनाएं और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही जल्दी भी बनने बन जाता है। तो चलिए अब हम इसमें डालते हैं। यहाँ पर मेरे पास कुछ सब्जियाँ थी, तो मैंने यहाँ पर गोभी और मटर को बॉईल कर लिया है और गाजर को कद्दूकस किया है और थोड़ी सी इसमें लिए हमने हरे धनिया की पत्तियाँ, अदरक घिसकर और ये छोटी सी हमने सूखी लाल मिर्च को लंबा लंबा कट कर लिया है। और आपके पास घर में जो भी वेजेस अवेलेबल हो आप उन सब का इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसमें कोई भी फिक्स नहीं है कि यही डालनी चाहिए या ये नहीं डालनी चाहिए। तो आप इसमें मोस्टली गाजर है, मटर है, शिमला मिर्च है, इनका यूज़ ज़्यादा में लीजिए। तो अब मैंने इन सभी सब्जियों को इस दाल में डाल दिया है। तो ये देखिए सबसे पहले हमने डाली है इसमें गाजर, फिर उसके बाद बॉईल की हुई बहुत ही हल्की सी स्टीम देनी है हमें गाजर और मटर में, क्योंकि हम इसको जब पकाएँगे तो उसमें वो और भी ज़्यादा गल जाएगी, तो आपको बहुत ही ज़्यादा इसको बॉईल नहीं करना है, हल्का सा स्टीम देना है। और उसके बाद हम इन सभी सब्जियों को इस जो हमने दाल का बेस तैयार किया है उसमें डाल देंगे। और इसमें अदरक और धनिया का इसमें जो टेस्ट आता है वो बहुत ही बढ़िया होता है और लुक वाइज भी बहुत अच्छी लगती है। तो मैंने यहाँ पर स्वाद के अनुसार इसमें डाला है नमक और थोड़े से मसालों के साथ हम इसको तैयार करेंगे। तो नमक के साथ हम इसमें थोड़ा सा ऐड करेंगे थोड़ा सा गरम मसाला। इसमें आप बहुत ज़्यादा मसालों का यूज़ नहीं करें क्योंकि उससे जो मूंगलेट का टेस्ट है वो दब जाता है। बस आप मिर्च अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अब इसमें हम थोड़ा सा लेंगे एक चम्मच के करीब इनो। यदि आपके पास इनो नहीं हो तो आप बेकिंग सोडा का भी यूज़ कर सकते हैं, जो इसको फर्मेंट करेगा और उसमें वही काम देगा जो एक इनो देता है। तो आप बिल्कुल भी परेशान नहीं हो, इनो या बेकिंग पाउडर आप कुछ भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। फिर उसके बाद एक ही डायरेक्शन में उसको चलाते जाएँ। तो देखिए इनो डालने के बाद दाल हमारी और भी ज़्यादा फूल गई है और गाढ़ी भी हो गई है। तो चलिए अब इस स्टेज पर जब ये दाल हमारी खूब फूल गई है, अब हम उसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा बेकिंग सोडा। पहले हमने बेकिंग पाउडर या इनो का यूज़ किया था, अब हम इसमें ऐड करेंगे बेकिंग सोडा। फिर उसको एक ही डायरेक्शन में फिर से हम उसको इस तरह से मिक्स करेंगे, जिससे अच्छी तरह से वो फर्मेंट हो जाए और हमारा जो केक बनकर तैयार होगा, जो हमारा बनेगा मूंगलेट, वो बहुत ही बढ़िया बनेगा। अब हम फटाफट से उसको ज़्यादा देर नहीं रखते हुए एक पैन रखेंगे और उस पैन में हम डालेंगे थोड़ा सा ऑयल। चारों तरफ उसको अच्छी तरह से गर्म होने के बाद उसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी राई, मतलब मस्टर्ड सीड्स। और उसके बाद हमारा जो मूंग की दाल का हमने जो बेस बनाकर तैयार किया था वो धीरे से उस पर फैला देंगे। तो ये देखिए धीरे धीरे हम उसको चारों तरफ फैला देंगे। अब इस स्टेज पर जब राई हमारी चटक गई है, ऑयल भी खूब तेज गर्म हो गया था, हम जब तक इसको फैला रहे हैं हम अपनी फ्लेम कर देंगे मीडियम, जिससे कि वो नीचे से जल, राई जले नहीं। तो मीडियम फ्लेम करने के बाद हमने अच्छी तरह से पूरा जो हमारा बेस था उस पूरे को कवर करते हुए पूरा बेस इस पर फैला दिया। तो आप इसमें जब भी कोई पैन वगैरह लें तो वो बहुत ज़्यादा बड़े साइज का नहीं लें, मीडियम साइज का लें, जिससे कि वो पलटने में आसानी से हो जाए। और ये जो हमने रेड चिली की लंबी लंबी हमने जो कटिंग करके रखी थी वो इस तरह से हम ऊपर इसको रख देंगे, क्योंकि आपने कभी भी नोट किया होगा जो हमारा जो मूंगलेट होता है वो इस तरह से उसमें ऊपर ये हरी मिर्च या लाल मिर्च लगाई जाती हैं, लेकिन जो वहाँ पर मोस्टली जो करोल बाग में जो मिलता है वो वहाँ पर चुकंदर के ऐसे लंबे लंबे पीसेस लगाते हैं। लेकिन आपके पास यदि वो नहीं हो तो आप इसका भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, वो वो ही लुक देगा जो वहाँ मिलता है। फिर उसको हम मीडियम फ्लेम पर 10 मिनट के लिए ढककर रख देंगे। और ये देखिए, उसको ढकने के बाद आप देख सकते हैं मेरा ये बिल्कुल अच्छी तरह से नीचे से सिक चुका है, क्योंकि अच्छी तरह से हिल रहा है और उसको बहुत ही धीरे से फिर हम पलट देंगे। ये देखिए, अब आप दो पलटे का हेल्प से इसको आसानी से पलट सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने एक पलटा इधर लिया है और एक दूसरे हाथ में, और धीरे से इसको पलट लेंगे। देखिए कितना बढ़िया और एकदम क्रिस्प बनकर हमारा तैयार होगा ये मूंगलेट। अभी हम इसको, ये देखिए, ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है। इसको इसी तरह से गोल्डन ब्राउन होने तक आप सिकने दें और एक चक्कू की हेल्प से अंदर प्रेस करके आप देख सकते हैं, यदि वो नहीं चिपक रहा है तो मतलब वो बिल्कुल एकदम परफेक्ट सिक चुका है। तो अब हम इसकी करते हैं प्लेटिंग। ये देखिए कितना सुंदर हमारा मूंगलेट बनकर तैयार है। और इसको आप चटनी के साथ, सॉस के साथ, और ये ऐसे ही जो जितना टेस्टी लगता है ना, वो शायद चटनी सॉस के साथ भी नहीं लगेगा, क्योंकि इसके अंदर जो हमने सब्जियां डाली हैं और जो मूंग की दाल का इसमें जो फ्लेवर आएगा वो बहुत ही टेस्टी होगा। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करिए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि ये कैसा लगा।